नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। अगर आप हमसे अभी अभी जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तब लाइक करें।
दोस्तों, हम बात कर रहे हैं आपके दुकान की बिक्री बढ़ाने के तमाम तरह के बातें होती हैं, तमाम तरह के प्रयोग होते हैं, लेकिन हम आपको कुछ नायाब और अचूक उपाय बतलाएँगे। प्लीज़ आप फॉलो ज़रूर कीजिए। दोस्तों, अगर आपकी दुकान में बरकत नहीं हो रही है या लगता है कि किसी ने कुछ कर करा दिया है या फिर आपको लगता है कि ऊपरी बाधा है, तो इन सभी चीज़ों को समाप्त करने के लिए, चाहे वो वास्तु दोष ही क्यों ना हो, हम आपको बतलाएँगे तीन से चार उपाय। उसमें से कोई एक भी करेंगे या सारे करते हैं तो और भी अच्छा है, आप ज़रूर कीजिए। दोस्तों, सबसे पहले तो आपका कोई भी दुकान है, कपड़े का हो, जूते का हो, श्रृंगार का हो या फिर हार्डवेयर का हो, इलेक्ट्रॉनिक्स का हो, हर कोई दुकानदार प्लीज़ एक बार ये जान लें कि शनिवार और रविवार ये दो दिन ऐसे होते हैं जिस दिन नज़र उतारा जाता है। अगर आपको लगता है कि आपकी दुकान में बरकत नहीं हो रही है या आपको लगता है कि ग्राहक तो आते हैं पर कुछ लेते नहीं हैं, तो ऐसी दशा में आप शनिवार और रविवार के दिन जब आप अपने दुकान खोलते हैं उसके पहले तो बाहर साफ सफाई तो करवाते ही होंगे, तो या खुद करते हैं, तो शनिवार रविवार के दिन आपको झाड़ू नहीं लगाना है, बल्कि पहले पानी डालना है फिर झाड़ू लगाना है। अब आप कहेंगे हम मॉल में हैं, वहाँ मेरा दुकान है तो हम वहाँ कैसे करें, तो वहाँ के लिए आपको थोड़े से पानी के आप हाथ में पानी लीजिए, छींटे डालिए, फिर झाड़ू लगा दीजिए। वो एक नियम है, एक टोटका है, वो आपका हो जाएगा। तो जिसने भी नज़र लगाया है आपके दुकान में या जिसने भी कुछ किया कराया है वो वापस उसी के पास चला जाएगा। इस चीज़ को आप करके देखें। अगर आप छोटे जगह पे हैं, छोटे दुकानदार हैं, तो आप अपने द्वार को आराम से धो लीजिए, अच्छे से पानी देके। बहुत अच्छा और अचूक उपाय है, आप इसे करके देखें। इस उपाय को आप अपने घर में भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके घर में किसी ने नज़र लगा दिया है या टोना टोटका किया है तो ये अचूक है, इसका कोई काट ही नहीं है, आप इसे करके देखें। और अगर किसी ने आपके ऊपर कुछ किया होगा तंत्र मंत्र आपके घर वालों के ऊपर, तो वो समाप्त हो जाएगा। और इसे आप लंबे समय तक कीजिए, करते रहिए, क्योंकि आप तो झाड़ू तो आपको लगाना ही है, ज़्यादा में होगा कि पानी डाल के झाड़ू लगाना है, आप कर सकते हैं। दोस्तों, दूसरा उपाय है सुपारी। आपको शुक्रवार के दिन आप तो अपने जहाँ कार्यस्थल है वहाँ माँ लक्ष्मी गणेश की तो तस्वीर रखते ही होंगे, तो आपको सात शुक्रवार लगातार एक एक सुपारी करके माँ लक्ष्मी को अर्पित करना है। लेकिन याद रहे कि सुपारी हम जब भी माँ को अर्पित करें तो सुपारी में मोली धागा, आपको पता होगा, कलाई में बांधते हैं, कलावा जिसे कहते हैं, आप उसे लपेट दें, क्योंकि सुपारी ऐसे ही सिर्फ माँ को या कोई भी भगवान को अर्पित नहीं करना चाहिए, दोष लगता है, क्योंकि सुपारी को हम गणेश जी का प्रतीक समझते हैं और उन्हें आप निर्वस्त्र एक तरह से कहिए तो बिना वस्त्र के नहीं अर्पित करना चाहिए। तो आप उन्हें अच्छे से लपेट कर माँ को अर्पित करें, सात शुक्रवार लगातार अर्पित करें और सातों जो सुपारी है एक साथ इकट्ठे कर लें और फिर इसे लाल कपड़े में अच्छे से बांध कर अपनी दुकान में आप दक्षिण साइड या फिर पूरब साइड दुकान में बाँध दें या संभाल के अच्छे से रख दें। ये लाल कपड़ा में यूँ ही पड़ा रहने दें, ये टोटका लंबा समय तक आपको कार्य आएगा। अगर आपको लगता है सुपारी ख़राब हो रहा है तो चेंज कर लें फिर से ये टोटका दोबारा से करके। दोस्तों, सबसे मेन चीज़ है नींबू और मिर्ची, जिसके बिना तो हर चीज़ अधूरा है। और आपका दुकान है तो आप नींबू मिर्ची तो टांगते ही होंगे, अगर नहीं टांगते हैं तो आज से स्टार्ट कर दीजिए। आपको एक ग्रीन नींबू लेना है, ग्रीन कलर का नींबू याद रखिएगा। और आप चाहें तो रेड मिर्ची भी साथ ले सकते हैं या फिर साथ ग्रीन मिर्ची, इसे गूँथ कर दुकान में शनिवार को टांग दें और हर शनिवार को चेंज करें। दोस्तों, आप चाहे तो तीन नींबू भी ले सकते हैं, लेकिन एक नींबू से भी चल जाएगा। सबसे पहले नींबू को डालें, फिर आप सात मिर्ची डालें और उसे शनिवार के दिन दुकान के सामने ठीक एकदम लटकाना है कि सबका नज़र उस पर पड़े। और अगले शनिवार को आप पहले से बनाकर एक नींबू मिर्ची रख लें और फिर इस नींबू को बाहर रोड में फेंक दें या फिर बहते हुए जल में डाल दें। बहता हुआ जल तो जो आप महानगर में रहते हैं आपको तो नहीं मिलेगा, इसलिए उसे रोड पे फेंक दें ताकि वो गाड़ियों के नीचे आकर कुचल कर आपके जितने भी नकारात्मक ऊर्जा आपके दुकान में थी वो समाप्त हो जाए और आपकी दुकान में पहले की भांति बरकत होने लगी। दोस्तों, पैसे आने के लिए, दुकान में बरकत होने के लिए हम तमाम तरह के प्रयोग करते हैं और उन प्रयोगों में एक और प्रयोग है और वो है कि अगर आप व्यापार में सफलता चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि बरकत हमेशा होती रहे तो आप सलाह लेकर सबसे पहले तो आप किसी भी धर्म के मानने वाले हो, आप अपने इष्ट के तस्वीर ज़रूर रखें और उन्हें नियमित रूप से पुष्प अर्पित करते करते रहें। इनसे आपके दुकान में सकारात्मकता बनी रहेगी, बरकत होती रहेगी। और आप एक सलाह लेकर लहसुनिया, पीला पुखराज या फिर पन्ना आप ज़रूर धारण कीजिए, इससे भी आपके दुकान में लक्ष्मी का आगमन बराबर से होता रहेगा, ग्राहक खींचे चले आएँगे। इन सभी छोटे-छोटे उपायों को करके आप अपने दुकान में, अपने मॉल में, अपने जो भी आपके हैं जिससे आपके घर के खर्चे चलते हैं, आपका परिवार चलता है, उन सभी चीज़ों में बरकत के लिए छोटे-छोटे उपाय करके आप बहुत ज़्यादा लाभ पा सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें कि दुकान खोलने से पहले आप क्या करें, तो दुकान जब आप खोलते हैं, जब भी नित्य दिन आप एक मंत्र है सामने स्क्रीन पर, ओम महालक्ष्मी चो विद्महे विष्णु पत्नी चो धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इस मंत्र का आप कम से कम पाँच बार जप कर लें और उसके बाद प्रणाम करके दरवाज़ा को अपने दुकान का शटर उठाएं। ऐसा करने से आपके दुकान में बरकत बनी रहेगी, माँ का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। देखिए, मंत्र पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है, कोई भी पढ़ सकता है मंत्र। आप पढ़िए, पर शुद्ध चित्त होकर ही पढ़िएगा, आत्मा से पुकारिए, भगवान जरूर सुनेंगे। दोस्तों, एक बहुत ही अचूक टोटका है जो आपसे अछूता है अभी तक, हम आपको बतलाते हैं। आपको करना क्या है, ग्यारह गोमती चक्र लें, एक कौड़ी लें। अगर पीली कौड़ी मिलती है तो बहुत अच्छा। एक कांच के बाउल में बड़ा सा कटोरा ले लें, उसमें पानी डालें और ये आप किसी शुभ दिन कीजिएगा, जैसे पूर्णिमा हो, एकादशी हो, या फिर अभी जैसे धनतेरस है, दीपावली है, इस दिन भी कर सकते हैं। उस बाउल में पानी डालें और गोमती चक्र को सीधा साइड से रखें। जिस साइड आपको चक्र दिख रहा है ना, उस साइड से ऊपर की ओर वो साइड रहेगा और कौड़ी भी उसका मुख ऊपर की ओर रहेगा। तो ये आप ग्यारह गोमती चक्र और एक कौड़ी डाल दें और इसे दुकान में रख दें। अगर पानी ख़त्म होता है तो फिर से पानी डाल दें, बीच बीच में साफ़ सफाई भी कर सकते हैं। और ऐसे जगह रखिएगा कि आते जाते हर किसी का नज़र आपके उस गोमती चक्र और कौड़ी वाले बाउल पर पड़ते रहे। फिर देखिए बरकत कैसे नहीं होती है। धन्यवाद दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ।